वेलो एवरीवन कैसे हैं आप सब आज बनाने जा रहे हैं बहुत ही प्यारा खुस्षूरा सा डिजाइन का डोरमेट देखिए आज हमने यह तो कलर की यह उली है इसे हम डोरमेट बनाएंगे आज हमने साडियों से एक इंच की पट्टिया इस तरीके से हमने कट की है इसे से ह जाएंगे तो देखे सबसे पहले हमने डाले हैं फंदे बनाना करेंगे सबसे पहले जितने कम ज्यादा ले उससे कोई प्रोसेस नहीं प्रोसेस नहीं यह अप जितना पाफ चाहे उतना बड़ा या छोटा बना सकते हैं क्योंकि इसमें छोटा साप को बता रहे हैं प्रोसेस सेम ही रहेगा आप जैसे बनाना चाहें उस तरीके से बना सकते हैं देखें यहाँ पे दो तीन चार पाच छे साथ आठ नो तस ग्यारा बारा तेरा चौदा और यह देखें पंद्रा हमने पंद्रा पंद्रों का बनाया है आप इतने चाहें उतने 40-50 पंद्रों का जैसे चाहें वैसे बना सकते हैं सिर्फ प्रोसेस इसमें जो हम बताएंगे वही सेम ही प्रोसेस रहेगा तो इस चीज का ध्यान रखें प्रोसेस को सेम ही रखें और डिजाइन बिल्कुल एक ही जैसे बनी पंद्रा आप जैसे चाहें वैसे आप ले सकते हैं प्रोसे प्रोसे फंद्रा ने इस तरीके से देखें यहां फिर से पूरी रख को बनाएंगे यहां पर फिर मेंद्रेश को प्रोसे प्रोसे इसे कांत करेंगे एक दो तिन आपसा हमने बनाई और यहां से देखी और त one cd देखाया ब्यूंसे समय है नचलिए स्वाज़ में जो यहां से में टेख़ाया को मैं German यहां इससे कि तरीक्यें कि अजय नर्लाँ चुलिए हम यहां पर एक फंदा यहां आधा बनाएंगे और बाकी बचे हुए देखे एक दो दो फंदे हम इसी कलर से बुनेंगे फिर से हम एक यलो बनाएंगे एक और यहाँ पे देखे इसे भी आगे साइड दबा देंगे इस तरीके से और एक दो इसका फिर से बनाएंगे यह देखे इस प्रकार से की तो और यह दे्खे तीन यहाँ पर किनारे पर तीन रखेंगे यस तरीके से और पलण देंगे याँ पर देखे अब जो जिसे इसमें नहें को मुड़िक ना लेना है कम्प्ट्रों विद्वन परूर् अब इसे यलो से बनाएंगे कि इस टरीके से सभी पंदों को बना देंगे इसी तरीके से अब देखिए यहां पे में तीन फंदे बुने और यहां से ढ़िए इस भी पंदों को हमें यलो से बुनना है इस तरीके से सभी फंदो को यलो से में बुन लेना है इस तरीके से यह देखे अब इस प्रकार से अब हमारी यहां से क्या करेंगे जो जिस कलर से है में उसी कलर से बुन लेना है देखे यहां से इस तरीके से आगे करेंगे और यहां से यलो को पीछे करेंगे देखिए यहां से जो जिस कलर से हमें उसी कलर से बुन लेना है अब देखिए यहां पे हमने एक रो बनाई यह देखिए यहां पे एक रो बनाई और यहां से हमाई तीन थे अब चार बना लेंगे इसके हम चार बनाएंगे और बाकी प्वचे हुए फंदों को हम देखे यहाँ पे जितने भी फंदे हम यलो से हैं सभी को हम यलो से बनाएंगे इस तरीके से सभी फंदों को हम यलो से बनाएंगे अब देखे यहाँ पे जो हमने यह फंदे छोड़े हैं देखे यहाँ पे अब इसकी हम दो रोख complete से बुणेंगे यहाँ से हम yellow से ही बुणेंगे इस तरी के से अब देखिए जो जिस कलर से मैं उसी कलर से बुण लेना है इस तरी के से अब यहां से पलट देंगे सीधी साइड से लेंगे तरीके से और इसके बाद कल की वीडियो में हम आपको अंडा काड ओरमेट की एक और खुबसूरत से डिजाइन बताएंगे तो अगर आपको देखना है तो उकल की वीडियो को वाज कीजिएगा बहुत ही खुबसूरत से डिजाइन है तो इस तरीके से देखिए यहां पे Siya अब हम जो जीस कलर से उसी कलर से इस तरीके से बुल लेंगे आप देखिए इसके बाद जो है यहांपे बुलने के बाद हम जब जाएंगे सीधी साइट पर तो यहां पर हम आपको एक ओर डिसाइब से दिखाएंगे इस तरीके से पलडेंगे और यहां से हम लेंगे सीधी साइट पर इस तरीके से और यहां से पलट देंगे सीधा लेंगे देखे देखे यहां पे अब यहां पे जो हमने यहां पे तीन फंदे थे तो चार फंदे हमने कर दिये थे देखे अब यहां पे हम लेंगे यलो कलर को देखे यहां पे लगाएंगे इस तरीके से हम यहाँ पर लगाएंगे यलो कलर देखे अब यहाँ पर जो हमने एक यह वाला कलर लिया था इसे हम यलो से बना लेंगे और तीन कलर रखेंगे यहां से और पलट देंगे सीधी साइट से लेंगे देखे अब देखे हमारी इतनी डिजाइन अब जो जिस कलर से है हम उसी कलर से यहाँ पर बना लेंगे इस तरीके से पलट देंगे सीधी साइट से लेंगे आप दिखिए लाश्क में किस तरह से करना है वो आपको दिखाएंगे यहाँ पे और इसी तरह की एक new design है एक पंदा डोर मेट वो भी मैं आपको बहुत ही design बहुत खुपसूरसी एक तम new design है तो उसको मैं आपको बना के पूरा दिखाऊंगी बहुत ही खुपसूरसी है तो यानि कि वो बहुत ही खुपसूरसी है और इसी तरीके से बन जाती है तो आपको जो अगर जितना चाहिए उतना बड़ा आपको उस तरीके से बना सकते है इसी तरीके से बन जाता है कोई प्रॉब्लम नहीं होती है आप देखिए लाश्ट में हम यहाँ पे तीन पंदे जो हमारे इस कलर से हैं उसे इसी कलर से बनेंगे और यहाँ पे एक यलो बनेंगे देखिए सौरी और यहाँ पे हम इस तरीके से एक पंदा इसी कलर से बनेंगे और एक यलो से बनेंगे एक दो फिर से हम एक फंदा यलो से बुनेंगे और एक दो एक यलो से बुनना है यह देखे इस प्रकार से अब पलड़ देंगे इसी तरीके से हम इसकी त्री रो अब जो इसी कलर से पूरा हमें थिरी रो में बनाना है पूरा जो जीस कलर से उसी कलर से बनाएंगे तो यह देखे इस तरीके से हमारी डिजाइन इस बनके रेडी होगी तो आपको यह डिजाइन कैसा लगा प्लीस कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा यह देखे कितना प्यारा सा डिजाइन है तो इस तरीके से आप जितना चाहिए उतना बड़ा बना सकते हैं आप यहां से हम सभी फंदों को देंगे बन कर देंगे और यह हमारा डिजाइन बनके रेडी हो जाएगा